हेलो स्टूडेंट्स, तो इस लेक्चर में हम application of the concept of impulse जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था टॉपिक, उसके रिलेटेड सम एग्जाम्पल को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, आपने क्रिकेट मैच तो देखा ही होगा और आप कभी ना कभी इस गेम को खेले भी होंगे। जब हम बॉल को कैच करते हैं, जहाँ आपने देखा होगा प्लेयर हैं जो वो क्रिकेट बॉल को जब कैच करते हैं, वो हैंड को नीचे को और जो कैसे पीछे को लेकर आते हैं। उसका रीज़न क्या होता है? पहली एप्लीकेशन है हमारे पास, while catching a ball a cricket player lowers his hand to save himself from getting hurt. तो जो क्रिकेट प्लेयर है, आप देख रहे हैं, जब कैच करते हैं बॉल को, हैंड को लोअर करते हैं, पीछे की तरफ लेकर आते हैं और ऐसे आप कह सकते हैं नीचे की तरफ लेकर आते हैं। To save himself from getting hurt. अब उनको चोट नहीं लगती ऐसा करने के साथ। इसके पीछे का रीजन क्या है स्टूडेंट्स? जब प्लेयर हैंड को पीछे की तरफ लेकर आते हैं जब बॉल को कैच करते हैं, तो ऐसा करने पर वो जो बॉल का मोमेंटम का समय है, चेंज इन मोमेंटम किसका, बॉल का, उस समय को वो क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं। Time rate of change of momentum क्या है, इंक्रीज हो जाता है। एक तो केस ऐसा है, बॉल सीधी हैंड पर लगेगी कम समय में, लेकिन जैसे ही वो हैंड को पीछे की तरफ करते हैं तो जो चेंज इन मोमेंटम है बॉल का, उसका समय क्या है, बढ़ जाता है। अब समय बढ़ने के साथ क्या होता है, चेंज इन मोमेंटम है जो, वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, कम हो जाता है। चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाता है, कम हो जाता है। वाई? बिकॉज जो समय है अब वो बढ़ गया है।
समय बढ़ने के साथ चेंज इन मोमेंटम है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अब यहाँ पर न्यूटन सेकंड लॉ को हम अप्लाई कर देते हैं। According to Newton second law of motion, force directly proportional to time rate of change of momentum. समय को जब बढ़ा दिया, मोमेंटम क्या है, लेस हो जाता है, कम हो जाता है। अब जो फोर्स है, बल है, किसके द्वारा, जो बॉल लगाने जा रही है हमारे हैंड पर, प्लेयर के हैंड पर, उसका मोमेंटम क्या है, कम हो जाता है। अब फोर्स सीधे अनुपात में है मोमेंटम के, जितना मोमेंटम कम होता जाएगा उतनी फोर्स बॉल के द्वारा प्लेयर के हैंड पर कम लगेगी। तो while lowering the hands player क्या करता है, मोमेंटम को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। अब मोमेंटम डिक्रीज है, that means जो बल है बॉल के द्वारा हमारे हैंड पर लगेगा, प्लेयर के हैंड पर लगेगा, वो कम होगा। इससे क्या होगा, इससे जो प्लेयर है उसे चोट नहीं लगती। मीन्स हैंड पर, हाथों पर बल बॉल के द्वारा कम लगेगा तो प्लेयर सेफली क्या है, खेल पाएगा, उसको चोट नहीं लगेगी। ये था हमारा पहला एप्लीकेशन ऑफ impulse. आइए आगे की एप्लीकेशंस मीन्स एग्जाम्पल को डिस्कस कर लेते हैं। So students, in the next application, car, buses, trucks, bogies of the train, etc. are provided with a spring system to avoid severe jerks. तो आपने कार, बसेस, बाइक्स, इन सभी में टायरों के पास स्प्रिंग लगे देखे होंगे। अब वो क्यों लगाए जाते हैं? वो इसलिए लगाए जाते हैं ताकि जो गंभीर झटका जो पैसेंजर हैं उनको ना लग पाए। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है? जब भी व्हीकल किसी खड्डे में उसका टायर पड़ता है तो इससे वो जो स्प्रिंग होते हैं उनका का क्या काम है, वो क्या कर देते हैं, वो time rate of change of momentum, जो मोमेंटम का चेंज होने का, बदलने का जो समय है उसको क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। इससे क्या होता है, इससे जो मोमेंटम है, चेंज इन मोमेंटम, वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। अब मोमेंटम जब डिक्रीज हो जाता है व्हीकल का, तो व्हीकल में क्या है, पैसेंजर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर न्यूटन सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग जो बल व्हीकल ने पैसेंजर पर लगाना था, स्प्रिंग सिस्टम के कारण व्हीकल का जो चेंज इन मोमेंटम है वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, कम पड़ जाता है। अब मोमेंटम क्या है, उसकी वैल्यू कम हो जाती है, चेंज इन मोमेंटम, तो बल भी क्या है जो सीधे अनुपात में है वो भी कम लगता है, किन पर, पैसेंजर पर। तो पैसेंजरों को गंभीर झटका नहीं लगता, इसीलिए वो स्प्रिंग सिस्टम है वो व्हीकल में लगाई जाती हैं। रीज़न क्या था लगाने का, time rate of change of momentum है जो, उसकी जो वैल्यू है वो कम पड़ जाती है। कम होने के कारण जो बल है जो व्हीकल पैसेंजर पर लगाता है, तब वो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, कम पड़ जाती है, तो जो पैसेंजर है उनको झटका नहीं लगता। ये कितने समय के लिए होता है, जब टायर जो खड्डे में गिरते हैं, पड़ते हैं, तब उतने समय के लिए जो स्प्रिंग हैं वो क्या कर देते हैं, मोमेंटम की जो चेंज होने का समय है, समय को बढ़ा देते हैं। समय बढ़ाने के कारण जो मोमेंटम है, चेंज इन मोमेंटम, वो कम हो जाता है। कम होने के कारण बल भी कम हो जाता है, तो पैसेंजर हैं जो वो गंभीर झटका उन पर नहीं, उनको नहीं लगता। यही रीज़न है स्प्रिंग सिस्टम का। आइए और एग्जाम्पल को डिस्कस कर लेते हैं। Students, bogies of trains are provided with buffers.
To avoid severe jerks during shunting of trains. पहले बफर्स की बात कर लेते हैं। आपने ट्रेन तो देखी होगी, उनकी बोगी के बीच में ऐसे इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं, इसे हम बफर बोलते हैं। बफर्स ये लगाए जाते हैं ताकि जो पैसेंजर को जब ट्रेन पटड़ी चेंज करती है, लाइन को चेंज करती है, तो पैसेंजर को झटका ना लग पाए। इसके लिए हम ट्रेन की बोगी के बीच में बफर्स लगा देते हैं। अब बफर क्या काम करते हैं? बफर क्या करते हैं? Time rate of change of momentum, momentum उसके समय को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। इस ऐसे करने के साथ क्या होता है, चेंज इन मोमेंटम वो डिक्रीज हो जाता है जब ट्रेन क्या करती है, लाइन पटड़ी को चेंज करती है। अब momentum, change in momentum decrease हो जाता है। डिक्रीज होने के कारण जो बल है, जो बोगी ने पैसेंजर पर लगाना होता है, वो बल क्या है, कम हो जाता है। बाय बिकॉज फोर्स, बल क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, सीधे अनुपात में है time rate of change of momentum. अब जितना मोमेंटम कम होगा उतना बल कम होगा। तो बफर्स क्या करते हैं, मोमेंटम को क्या कर देते हैं, चेंज इन मोमेंटम को डिक्रीज कर देते हैं। ऐसा करने के साथ जो बोगी बल लगाती है, कब, जब ट्रेन पटरी को चेंज करती है, वो मोमेंटम कम हो जाता है। इससे क्या हो जाता है, बल भी क्या हो जाता है, कम लगता है ऑन द पैसेंजर। तो जर्नी क्या हो जाती है, सेफ हो जाती है। तो इसके पीछे का कारण, बफर्स लगाने का कारण यही होता है। दैट मीन्स जहाँ पर भी क्या है, impulse है जो कंसेप्ट वो अप्लाई होता है। आइए और एग्जाम्पल्स को डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। In the next example, students, a person falling on pakka floor means we can say cemented road और फ्रोजन आइस, जमी हुई बर्फ, उस पर यदि कोई पर्सन गिर जाता है, is likely to receive more injuries, तो उस पर्सन को क्या लगती है, चोट लग जाती है, ज़्यादा चोट लगती है इन कंपैरिजन than on falling on कच्चा फ्लोर। कच्चा फ्लोर मीन्स लूज अर्थ और सॉफ्ट स्नो, कॉटन पर यदि गिरता है और नेट पर गिरता है तो इन केसेस में चोट कम लगती है। लेकिन यदि पर्सन ऑन पक्का फ्लोर पर गिरता है, आप इसे सीमेंटेड फ्लोर भी कह सकते हैं, रोड पर भी गिर सकता है, सीमेंटेड रोड पर भी गिर सकता है, तो इस केस में चोट ज़्यादा लगती है इन कंपैरिजन ऑफ कच्चा फ्लोर। रीज़न क्या है? तो पहले हम पक्का फ्लोर की बात कर लेते हैं। जब पर्सन गिरता है ऑन the पक्का फ्लोर तो जो उसका मोमेंटम होता है, पहले कुछ ना कुछ मोमेंटम होगा, मास इनटू वेलोसिटी। जब वो गिरता है तो सडनली उसका मोमेंटम क्या है, जीरो हो जाता है। कब? जब पक्का फ्लोर पर गिरता है। अब मोमेंटम क्या बन जाता है, जीरो बन जाता है। पहले कुछ मोमेंटम था, उसके पश्चात गिरने के पश्चात momentum becomes zero. Now change in momentum, momentum में जो बदलाव होता है इस केस में बहुत ज़्यादा है। अब चेंज इन मोमेंटम ज़्यादा है, that means जो पर्सन की बॉडी है वो ज़्यादा फोर्स के साथ फ्लोर को क्या करती है, हिट करती है। अब उतना ही रिएक्शन फ्लोर करता है, पक्का फ्लोर। That means पक्का फ्लोर पर गिरने पर पर्सन को ज़्यादा फोर्स क्या है, लगती है, ज़्यादा बल उसकी बॉडी पर लगता है, उसे चोट भी ज़्यादा आती है। अब बात कर लेते हैं जब पर्सन लूज अर्थ पर, सॉफ्ट स्नो पर, कॉटन पर और नेट पर गिरता है, इस केस में चेंज इन मोमेंटम है जो उसका समय बढ़ जाता है एंड चेंज इन मोमेंटम जो उसकी वैल्यू होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है।
कम होने के कारण जो बॉडी है पर्सन की वो लेस फोर्स एग्जर्ट करती है, तो इंजरी भी क्या है, कम आती है। स्टूडेंट्स, ये तो थी सम एग्जाम्पल्स जो हमारा टॉपिक था impulse उसके regarding. In the coming video I will be explain few examples on law of conservation of linear momentum. Channel को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर कर दीजिए। Thank you so much for watching.